नमस्कार प्रभा सक्षी नीजस नेटर को आप सभी का स्वागत है मेरे साथ इस वक्त हैं बीजेपी की रास्टरे प्रोक्ता शाजिया इलमेजी शाजिया जी दिल्ली के मुख्यबंदरी अर्विंद केजरिवाल की दलीलें काम नहीं आई और आखिरकार अदालत ने उन्हें तिहार जेल भेज दिया कैसे देखती है इस पूरे विशे को देखिए बहुती अफसोस की बात है वो केजरिवाल जो बाकाइदा राम लीला मैदान में जब अन्ना हजारे अन्शन कर रहे थे 16 अगस 2011 के बात से और 13 दिन जो इनसान जिसके जान पर आ गई जिसने अन्शन क प्रश्टा चार के खिलाफ और जिसके वज़े से जिन लोगों को कोस कर के इजरिवाल जी बन गए सी-एम अब उनके बचाओं में वही लोग जिनको वो कहते थे कटर बेइमान वो उनके पक्ष में आ गए हैं सोचने वाली बात हमने देखी महाठक बंदन की जो रैली और कोई तो वज़ा है कि मनीस सोडिया को सतेंदर जेन को संजे सिंग को और बाकि जो 14 गिरफतारियां हुई है उनको बेल नहीं मिली तो यह सोचने वाली बात है जब जब सवाल पूछो यह सवाल बात करते हैं शरत रेडी की अब शरत रेडी को तो पूरे मामले एक प्रक पर आधारत है यह केस प्रमान होंगे और जो भी अप्रूवर बनता है सिर्व उसकी बात को सिर्व सुनकर नहीं कोई केस बनाया जा सकता है उसके साथ साथ इतने धेर सारे विटनिसेज हैं और बयानात हैं टेस्टिमोनियल्स हैं जिसके चलते यह पूरा प्रकरन आगे सब को बेल मिली है ना लंबी-लंबी बेल मिली है ऐसा क्या है कि सिर्व मनिस सोडिया को और संजे सिंग को और के कविता को अब आप हाली में गई हैं और बाकी जो गिरफतार हुए शराब घोटाले में इनको बेल नहीं मिली जिए अजीब दास्ता है यह कहां शुरू कहां यह कहांई शुरू होती है जाडू से खत्म होती है दारू पर जाडू से जो कहांई शुरू हुई थी तो हम देखते थे कि जब जाडू की आधार शिला रखी जा रही थी उसमें जैसा आपने जिकर भी किया कि नारे लगाते थे कि पहले लड़े थे गोरों से और अब लेकर आते थे वो सारे कि सारे नेता तो उनके लिए बचाव में खड़े थे रामला मैदान में वही रामला मैदान जहां से अपना वंदे मातरम का इंकलाब जिंदावाद के नारे अन्ना हजारे जी के नेतरुत में आप समने आप भी क्योंकि आमादी पार्टी के संसापक हैं तो आप सब ने लगाए थे बिल्कुल और हम सब लोग कहते थे यह सड़कों पे निकलते थे रामलीला मैदान में तो सब ने देखा लेकिन कितनी मेहनत इसमें हुई है और हम लोग आम जो रिक्षे वाला होता था और जो सबजी बेशने वाला होता था उससे भी अर्व ही चोर जिनको केजरिवाल चोर कह रहे थे वो सब तो उनके साथ बैठे हैं सारे मौसेरे भाई और अगर हम देखें कल सुनिता केजरिवाल जी का जो संबधन हुआ वहां पर उन्होंने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि आजादी की लड़ाई में तो अर्विंद केजरिवाल पर शहीद हुए थे ऐसे जो उनके बयान था इसको कैसे देखते हैं देखिए मुझे लगता है कि शहीद भगत सिंग का बार बार नाम भी लिया जा रहा है और सबसे पहले तो मैं उनके परिवार वालों से माफी मांगूंगी शर्मा प्रार्थी हों कि इस तरह से उनके बा और उन सारे परिवारों से चाहे हो अश्वाख लाजी का हो धिंगरा जी का हो या पिर हमारे शहीद आजम का हो हम में हाथ जोड़कर प्रात्ना करती हूं और श्रमा मांगती हूं कि उनके बारे में इतना निरादर आम आदमी पार्टी कर रही है और शराव के जो घुटाले बाज हैं उनकी तुलना कर रही है और क्या शहादत दी है वो तो ब्रष्टाचार के खिलाफ लड़ रहे थे उसके चलते बन गए सीएम तो इंडिया अगेंस करॉप्शन हो गया है आए नडिया फॉर करॉप्शन ये देखिए पहले तो इंडिया अगेंस करॉप्शन था जिसका में हिस्सा थी और अब हो गया है आए नडिया जो पूरा गटबंदन है ठगो का अब वो ब्रष्टाचार के लिए ब्रष्टाचार के साथ कड़ेवे ब्रष्टाचारी हैं जिनको बचाने के लिए ये महारैली आप निकल देखिए और चलिए राणीति देक अलग जगह है लेकिन एक जो होती है मित्रता अगर हम राणीतिक मित्रता की बात कर लें राणीतिक जो सहयोगी जो आपके साथ संगर्ष करके कुछ इमारत को खड़ा करते हैं उस इमारत को खड़ा किया आप लोगों ने आम आदिपाटी से सबसे पहले आप निकली उसके बाद तमाम एक तरह से पूरी पंक्ती लग गई नेताओं की और आज के जो अरविंद केजरिवाल के सहयोगी हैं चाहे वो संजे सिंग हो मनी सिस हो दिया हो वो जेल में हैं उनके लिए खड़े नहीं हुए अरविंद केजरिवाल और अगर हम देख लें कि किस तरीके से अब आत आतियों के साथ विश्वास घात हुआ और शुरुवात तो की अन्नाहजारे के साथ ही जो अन्नाहजारे चाहने रहे थे पार्टी बनी यह हम लोग ले नहीं सोचा और अरविंद केजरिवाल तो बगाइदा कासम खाते थे कि अम पार्टी में नहीं आएंगे ना आडियो भी है और लोगों ने देखा है किस तरह से लहू लुहान होके यह गुंदर जी के साथी इसलाम साहब और यह सब निकले हैं कितने उनकी धुलाई हुई अंदर उसके साथ चाहे मयां गांधी हूँ चाहे और हूँ उससा भटे आडमिन रामदा जो उनके अंदर के पालते उनको भी निकला गया और अब सोचे अब नए साथियों के साथ भी ऐसा कुछ हो रहा है मनी से सूडिया किसे तो बाकाइदा उनके पक्षमे तो बूले नहीं बड़ी बड़ी बाते जरूर की लेकिन इस्तीफा ले लिया इस्तीफा ले ले लिया उनोंने सतेंदर ज आइक कर रहे हैं और तो रास्ता बना रहे हैं राबडी देवी यह पन्यास के दूसरे Turns֊ का जीजिए गर हमें वहते ले डेखी जो इनके पुराने साथी थे उनके लिए नहीं हमpenी से सोदिया गए उनसे स्तीफा ले लिया इस्तीफा सत एन जैन गए तो 50 साल भर बात लिय बिलकुल और हमारे देश के इतियास में ऐसा होगा पहली बार कि एक चीफ मिनिस्टर बाकाइदा जेल से कैबिनेट मीटिंग्स लेना चाहता है वैसे सहुलियत उनको बहुत होगी सब आसपासी है जो जैलिलता को 48 गंटों में लेकिन की सहुलियत तो बहुत होगी लेकिन आप सोचे कितनी शर्म की बात है वो इनसान जो प्रश्टा-चार के खिलाफ बोलता था और कैता था अगर चीट भी लगे तो फॉरन रिजाइन करो वो इनसान बात कर रहा है और कह रहा है मैं इस दीफा नहीं दूँगा और दोनों से तो ले लिया लेकिन मैं नहीं दूँगा और मैं जेल से अपनी सरकार चलाओंगा यह बतला बेशर्मी बेहयाई की इंतिहा और हदे पार कर दी है इस इंसान ने और आम से की गई जहां सेरविंद केज़ाओने फुद अपनी की थी बिलकुल देखिये जिस तरह से मजहेवे और नीता की तरह सुना पर भीख्यान और पर पोरे तया कर रही है ना सिर्व आम आदनी पारिनी पर पूरे अलाइस का जिसने वह काफी अस सहज भी नजर आयो प्रती अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके